हेलो ब्यूटिफुल सोल्स वेलकम टू विटी क्रियेटिविटी आज हम बनाएंगे पेपर से रंगोली जो दिखने में बहुत सुन्दर होगी और एक बार बनाकर आप इसे रियूस भी कर सकते हैं पेपर को मैंने 4 बराबर हिसो में कट कर लिया है पें रिफिल या टूथपीक की सायता से हम पेपर को किनारों से रोल करेंगे इस तरह से हमें काफी सारे पेपर रोल्स बना लेने हैं आप चाहे तो न्यूस पेपर भी यूज़ करते हैं बस इस चीज़ का ध्यान रखे कि आप जो भी पेपर यूज़ करेंगे वो थोड़ा सा पतला होना चाहिए ताकि फोल्ड करने में आसानी हो अब हम बनाएंगी फर्स्ट शेप जिसके लिए पेपर रोल को एक्सेक्ट पीच से मोड लेना है पत्ते का शेप देना है और फेविकॉल से चिपका लेना है मैं एक और आपको बना कर दिखाती हूँ फूल बनाने के लिए हम बनाएंगे बेसिक पिटल शेप बनाएंगे रेना है फिर इसके अलावा जैसे हमने सबसे पहले बड़े पत्ते का शेप बनाया था उसी तर हम छोटे पत्ते भी बना लेंगे प्रोसीजर सेम है बस साइस थोड़ा छोटा होगा नेक्स्ट अब एक और अलग शेप बनाएंगे पेपर रोल को बीच से मोड लिया है और दोनों एंड को इस तरह से गोल गोल फोल्ड करना है मैंने सारे शेप आपको दो-दो बार बना कर दिखाये है ताकि आप भी इसे आसानी से बना पाएं प्रोड़ा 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 बना फॉड़ा प्रोड़ाग्स अब इस तरह से सारे शेप्स रेडी हो गए है अब रंगोली डिजाइन बनाने के लिए हम इसे कर लेंगे अरेंज और हमारी सुन्दर सी यूनीक एंड इजी रंगोली इस रेडी इसका अडवांस वर्जिन आपको वीडियो के पार्ट 2 में मिल जाएगा लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूगी ये जो रंगोली है मिंटो में अरेंज हो जाती है कोई जंजट नहीं है अगर ये हिल भी गई तो आप इसको दुबारा से अरेंज कर सकते हैं इसी तरह मैंने बॉर्डर रंगोली निउस्पेपर से बनाई है बस इसे मैंने उपर से कलर किया है नेक्स्ट वीडियो में हम कलरफुल रंगोली बनाना सिखेंगे I hope आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा अगर हाँ तो लाइक कर दीजेगा नीचे कमेंट में कुछ कमेंट कर दीजिए मिलते हैं वीडियो के पार्ट टू में तिल देन बाई बाई और टेक केर अले हैं धर झाले हैं यब बाई